हेलो एवरीवन, आज हम Bitwise operator के बारे में पढ़ेंगे। Bitwise operator का यूज़ हम बिट ऑपरेशंस परफॉर्म करने के लिए करते हैं। अब आप सोचेंगे बिट क्या होता है। बिट COMPUTER लैंग्वेज में 1 एंड 0 को कहते हैं। तो यहाँ पे बिट 0 एंड 1 हुए। उसके बाद हम Bitwise operator में क्या करते हैं, किसी भी डेसिमल वैल्यू यानी 5 ले लेते हैं एग्जाम्पल के लिए, उसको BINARY में पहले कन्वर्ट करते हैं। BINARY का मतलब 0 एंड 1 में। तो 5 का जो BINARY वैल्यू होता है वो होता है 0 1 0 1। उसके बाद आप सोच रहे होंगे ये 0 1 0 1 आया कहाँ से, तो अभी हम वो देखते हैं कि इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि मेरे पास 5 जो है, फॉर एग्जांपल के लिए मैं 5 लेती हूँ, 5 मेरा डेसिमल वैल्यू है। अब इस डेसिमल वैल्यू को मुझे BINARY में कन्वर्ट करना है। उसके लिए पहले मुझे एक सीरीज़ बनानी पड़ेगी जिसमें मैं डबल करती जाऊँगी हर एक नंबर का, जैसे 1 का डबल 2, 2 का डबल 4, 4 का डबल 8। अब मैं चेक करूँगी कि 5 किस किस को मिला के बनेगा। तो 4 प्लस 1 को 5 मिलाकर 5 बनेगा। तो यहाँ पे 4 के नीचे 1 लिखा एंड 1 के नीचे 1 लिखा, उसके बाद बाकी जगह 0। तो मेरा क्या बन गया, 0 1 0 1। BINARY वैल्यू कैलकुलेट करने के बाद फिर जितने भी Bitwise operators होते हैं वो इन्हीं BINARY वैल्यूज़ पे वर्क करते हैं। Bitwise operator के भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं। First bitwise and operator, second is bitwise OR operator, third one is bitwise XOR operator, fourth one is bitwise left shift operator, fifth one is bitwise right shift operator and the last one is bitwise not operator. हम इस वीडियो में फर्स्ट 3 के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आपको जो चीज़ ध्यान में रखनी है वो होती है ट्रुथ टेबल। ट्रुथ टेबल होती क्या है वो अभी हम देखेंगे। तो सबसे पहले एग्जाम्पल के लिए हम दो ऑपरेंड ले लेते हैं एक्स एंड वाई। तो यहाँ पे इस टेबल से हम ये देखेंगे कि कितनी पॉसिबल वैल्यूज़ बन सकती हैं ट्रू और फॉल्स की। तो सबसे पहले हम Bitwise और केस में देखते हैं। अगर हमारे दोनों ऑपरेंड की जो वैल्यू है वो फॉल्स हुई तो हमारा आउटपुट फॉल्स आएगा। अगर एक की फॉल्स हुई एक की ट्रू हुई तो हमारे पास ट्रू आएगा। अगर एक की ट्रू हुई एक की फॉल्स हुई तो यहाँ पे हमारे पास आउटपुट ट्रू आएगा। एंड अगर हमारे पास एक्स और वाई दोनों की वैल्यू ट्रू हुई मतलब 1 1, तो यहाँ पे हमारे पास आउटपुट और Bitwise और के केस में ट्रू आएगा। अब हम बात करते हैं Bitwise And operator की। उसमें दोनों कंपलसरी होने चाहिए, मतलब दोनों कंडीशन जो भी है, दोनों एक्स एंड वाई की जो वैल्यू है वो ट्रू होनी चाहिए, तभी हमारा आउटपुट 1 आएगा। लाइक सब में हमारा 0 है क्योंकि क्या नाम है सारी कंडीशन में एक आध फॉल्स आ रहा है, बस लास्ट वाले में जब दोनों एक्स और वाई दोनों की वैल्यू 1 1 है मतलब ट्रू है, तो यहाँ पे एक्स एंड वाई जो है हमारा आउटपुट 1 आएगा। अब हम बात करते हैं एक्स और ऑपरेटर की। तो यहाँ पे जब भी सेम वैल्यू होगी तो यहाँ पे हमारा आउटपुट 0 आएगा।
अदरवाइज़ डिफरेंट वैल्यूज़ पे ये आउटपुट ट्रू देगा, मतलब 1 देगा। तो यहाँ पे आपने देखा होगा 0 0 0 दे रखा है, 0 1 1 दे रखा है, 1 0 1 दे रखा है एंड 1 1 सेम है तो 0 दे रखा है। अब हम एग्जाम्पल के थ्रू Bitwise operators को समझेंगे। तो सबसे पहले मान लीजिए आपने दो वेरिएबल डिक्लेयर किए हैं x and y। X को मान लीजिए आपने 20 इनिशियलाइज़ कर दिया एंड y को आपने 16 इनिशियलाइज़ कर दिया। तो अब हम सारे बिटवाइज ऑपरेशंस को इन्हीं दो ऑपरेंड पे परफॉर्म करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं तो हमें क्या करना होता है बिटवाइज ऑपरेटर में। सबसे पहले हमें डेसिमल वैल्यूज़ को BINARY में कन्वर्ट करना होता है। तो हम पहले x की BINARY वैल्यू निकालेंगे जो कि 20 है। 20 की डेसिमल वैल्यू को BINARY में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था डबल करते हैं हम नंबर, तो 1 का डबल 2, 2 का डबल 4, 4 का डबल 8, 8 का डबल 16, 16 का डबल 32। अब 20 का BINARY निकालना है तो किसको प्लस करके हमारा 20 बनेगा, 16 एंड 4 को। तो 16 एंड 4 के आगे मैंने 1 लिख दिया और बाकी जगह 0। अब बाकी 16 किसको मिला के बनेगा, सिर्फ ओनली 16 का यूज़ करके। तो हमारे पास x की जो BINARY वैल्यू आ गई 10100 एंड y की जो BINARY वैल्यू आ गई वो आ गई 10000। उसके बाद हम BINARY में कन्वर्ट करने के बाद अब हम ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, जैसे कि Bitwise And operator. तो यहाँ पे हमारे पास x की हमने BINARY वैल्यू लिख दी और y की हमने BINARY वैल्यू लिख दी। अब यहाँ पे हमारे पास ट्रुथ टेबल का यूज़ आता है। तो Bitwise And y का मतलब क्या था, जब 0 0 होगा मतलब दोनों ट्रू होने कंपलसरी हैं। तो यहाँ पे फॉल्स फॉल्स, यहाँ पे भी फॉल्स आएगा मतलब 0 0 0 0 आएगा एंड 1 1 1 आएगा क्योंकि दोनों ट्रू हैं। तो यहाँ पे हमारे पास अब 1 0 0 0 0 आ गया। अब हमें इसका आउटपुट देखने के लिए कि इसका आउटपुट क्या आएगा, तो सबसे पहले 1 0 0 0 0 को डेसिमल में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम इसकी वैल्यू लिखेंगे तो इसकी जो x and y आ रहा है वो 16 आ रहा है। तो हमारे पास आउटपुट हमारे पास आ गया। अब हम बात करते हैं Bitwise OR operator की। तो Bitwise OR operator के केस में क्या होता था कि अगर एक भी ट्रू आ जाए वैल्यू हमारी तो हमारा आउटपुट ट्रू आता है। तो यहाँ पे मैंने x की BINARY वैल्यू लिखी एंड y की BINARY वैल्यू लिखी। उसके बाद मैं x bitwise OR operator y का यूज़ करूँगी तो यहाँ पे हमारे पास आउटपुट 1 0 1 0 0 आएगा। तो ये ट्रुथ टेबल का यूज़ करके मैंने किया है। तो उसके बाद अगर मुझे इसका आउटपुट देखना है तो मैं फिर से वही डबल वाला करूँगी 16 8 4 2 1 एंड उसके बाद मैं यहाँ पे वैल्यूज़ लिखूँगी कि किसको यहाँ पे 1 0 1 0 0, तो मेरा 20 आ रहा आउटपुट।
अब हम बात करते हैं bitwise XOR operator की। तो यहाँ पे पहले मैंने x की BINARY वैल्यू लिखी, y की BINARY वैल्यू लिखी। अब XOR के केस में क्या होता था, जब भी डिफरेंट वैल्यूज़ होती थी तभी ट्रू रिटर्न करता था, वरना फॉल्स। तो यहाँ पे हम x XOR operator bitwise मतलब bitwise XOR operator and y, तो यहाँ पे हमारे पास ये इसका आंसर आएगा। तो अब हम इसको डेसिमल में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो आप लोगों को पता है डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करना है। पहले नंबर्स डबल करने हैं, मतलब सीरीज़ बनानी है, उसके बाद यही जो आउट हमारा जो आंसर निकला वो, तो यहाँ पे 4 आ रहा है।
I hope you like my video. If you like my video, you need to do only three things: like, share and subscribe. And don't forget to press on the bell icon to get the notification first. Stay home and stay safe and be happy and learn more and more. Thank you for watching my video. Have a nice day and take care.